सत्रह वर्षों में सत्रह सेकंड के लिए भी एनडीए में कहीं कोई मतभेद नहीं रहा। अटल जी, श्रद्धेय अटल जी तो पैंतीस पैंतीस दलों का एनडीए चलाते थे और उसके नेता थे वो, लेकिन उनकी सोच दूसरी थी। उनकी सोच थी सहयोगियों को सम्मान देना, सहयोगियों को उनका हक देना, सह, सहयोगियों को अपमानित नहीं करना। इस सिद्धांत पर उन्होंने चलाया। आज जो लोग भारतीय जनता पार्टी के, के शासन में और नेतृत्व में है, वो बताएँ ना कि 2024 से 14 से 24 के बीच में जितने एनडीए में गठबंधन गठबंधन में जितने दल आए, कौन बचा है? इसलिए कि सबों को अपमानित किया इन्होंने। ये अपमानित करके गठबंधन चलाना चाहते थे। भाई हम लोग की पार्टी अरुणाचल में सात विधानसभा की सीट जीती। सात विधानसभा की सीट में हम लोगों ने इनकी सरकार बन गई, हमारे भी विधायकों ने लिख के इनको समर्थन दिया। उसके बाद छह विधायकों को इन्होंने अपनी पार्टी में मिला लिया। ये कभी आज तक अटल जी और आडवाणी जी के समय में नहीं होता था। हम एक दूसरे दलों से किसी को ज्वाइन नहीं करवाते थे, दल बदल नहीं करवाते थे, लेकिन इनको उससे मतलब नहीं है, इनको गठबंधन चलाने से मतलब नहीं है, इनको इस बात से मतलब है कि गठबंधन में लाइए, उसको अपमानित कीजिए, उसका पैर कतरिए, उसको छोटा करिए, उसको जितना कर सकते हैं वो करिए।
तो क्या आप लोग घुटन महसूस?
हम आपको बता रहे हैं, हम पहले बिहार की स्थिति बता दें। बिहार में इनके साथ जब हमारा गठबंधन था 2005 में, हमारी सब संख्या सबसे ज्यादा थी, फिर भी नीतीश कुमार जी ने इनको पर्याप्त प्रतिनिधित्व दिया। 2010 के चुनाव में हम 118 विधानसभा सीट पर जीते थे। हम अकेले चाहते तो सरकार बना सकते थे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने कहा कि नहीं, गठबंधन धर्म का मतलब ये नहीं है, अगर कोई सहयोगी दल हमारे साथ है तो हम उसको उसका, उसका भी सम्मान करेंगे, और उन्होंने इनको पर्याप्त प्रतिनिधित्व अपनी सरकार में दिया। 2015 में हम महागठबंधन में थे, महागठबंधन से 2017 में हम बाहर आए, और तब भी जब सरकार बनी एनडीए की, तब भी इनसे ज्यादा मेरी संख्या थी, फिर भी हम लोगों ने इनको पर्याप्त प्रतिनिधित्व दिया, इनको सम्मान दिया। 2019 के चुनाव में इनको प्रधानमंत्री बनना था, तो इन, इन्होंने पूर्ण सहयोग, गठबंधन धर्म का पूरा पालन किया, इसलिए कि इनको सांसदों की संख्या चाहिए थी, और यही परिणाम था कि हम 40 में उनचालीस सीट जीते। लेकिन 2020 के विधानसभा के चुनाव में इन्होंने षड्यंत्र करना शुरू किया।
हमारी संख्या कैसे घटे, हम कैसे समाप्त हों, इसका प्रयास इन्होंने शुरू किया। भारतीय जनता लोक लोक जनशक्ति पार्टी को भड़का के उसको जनता दल यू के खिलाफ खड़ा करने के लिए उकसाया। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को इन्होंने लोजपा का टिकट दिलवाया। चुनाव में, विधानसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं को निर्देशित किया कि लोजपा के उम्मीदवार को मदद करो ताकि हमारी संख्या घटे। चुनाव के बाद मुख्यमंत्री जी ने सभी जीते हुए और हारे हुए सभी विधायकों से बात की। सबों ने एक स्वर में कहा कि हम इन लोगों के कारण हारे हैं, इन लोगों ने हराने का प्रयास किया। पूरे तौर पर ये लोजपा के साथ खड़ी थी ये पार्टी। कहीं ऐसा होता है क्या गठबंधन में कि अपने साथियों को कतरिए, अपने साथियों के खिलाफ षड्यंत्र करिए, अपने साथियों के खिलाफ साजिश करिए जो आपके साथ खड़ा है, उसको भी नीतीश कुमार जी ने बर्दाश्त किया। 2020 के बाद नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री नहीं बनना चाहते, प्रधानमंत्री ने उनको मुख्यमंत्री बन, बनने के लिए आग्रह किया, उन्होंने स्वीकार किया। अब जब 2020 से 2022 तक आप बयान उठा के देख लीजिए, भारतीय जनता पार्टी के जो केंद्र का नेतृत्व है वो कहता था हम 2024 का चुनाव भी नीतीश कुमार जी के साथ लड़ेंगे, उनके नेतृत्व में लड़ेंगे, 2025 का भी हम चुनाव उनके नेतृत्व में लड़ेंगे। लेकिन उनके जो छोटभैया नेता हैं बिहार में, उनको इशारा करके बयान दिलवाते थे कि नीतीश कुमार छोटे भाई हैं, हम बड़े भाई हैं, हमने इनको, मेरा इनका इनके ऊपर एहसान है, मेरे एहसान पर यह मुख्यमंत्री बने हुए। ऐसा कहीं होता है? ये कितना दिन तक, कितना दिन तक कोई बर्दाश्त करके अपमान सह के गठबंधन धर्म निभाएगा? नीतीश कुमार जी ने गठबंधन धर्म निभाया, पहले भी अटल जी के टाइम में भी सत्रह वर्ष निभाया और इनके साथ भी पांच वर्षों तक उन्होंने गठबंधन धर्म निभाया।
लेकिन जैसा आप कह रहे हैं कि पिछले दो साल से जिस तरह का सिलसिला था, आप लोग घुटन महसूस कर रहे थे, फिर भी इनके साथ सरकार चला रहे थे।
इसलिए कि हम नहीं चाहते थे, हम नहीं चाहते थे, इन्होंने मजबूर किया। और कार्यकर्ताओं का, विधायकों का, हारे हुए लोगों का इतना दबाव था मुख्यमंत्री जी के ऊपर कि हम लोगों को अपमानित किया जा रहा है, हम लोग अपमानित महसूस कर रहे हैं, हमारे नेता को अपमानित किया जा रहा है। और तब नीतीश कुमार जी ने चौदह तारीख, नौ तारीख को बैठक बुलाई सबों, और बैठक बुला के उन्होंने सबों की एक स्वर से सबों की ये राय थी कि जितना जल्दी हो सके तत्काल इस गठबंधन से बाहर निकले।
और तब मुख्यमंत्री ने फैसला किया।
लेकिन अब जिस तरह से भाजपा आरोप लगा रही है कि आप लोग का जब बढ़ गया है और बिहार में गुंडा राज वापस आ गया है, ये गंभीर आरोप आप लोगों पर लगा
बिहार में कोई गुंडा राज वापस नहीं आया है, कोई क्राइम नहीं बढ़ा है। ये अपना मुगालते में रहें, ये सब प्रचार करते रहें। बिहार की जनता इनको चुनाव में 2024 के चुनाव में बता देगी कि क्राइम बढ़ा है, कि गुंडा राज आया है, कि आप जैसे धोखेबाजों को विदा करना है।
लेकिन 2024 की आप बात कर रहे हैं 2024 में जिस जो गठबंधन बना है, इसका आप स्वरूप क्या देख रहे हैं? किस तरह से आप लोग चूँकि लगातार कह रहे हैं कि जो अभी केंद्र में जो सत्ताधारी है, क्या 2024 में आएँगे? तीन राज्यों का आपने नाम भी लिया कि पश्चिम बंगाल हो, झारखंड हो, बिहार हो, Bjp का सफाया हो जाएगा। क्या Bjp का सफाया हो रहा है?
हाँ, आपको हम बता देते हैं, बंगाल में आज इनके 16 विधायक सांसद हैं, 16 सांसद हैं। कितना जीत के आएँगे बंगाल से? विधानसभा के चुनाव में तो बड़ा तूफान मचाए थे, क्या हुआ? जितने आपके टिकट लेके उधर से लाके जिसको टिकट दिए थे वो सब वापस चला गया तृणमूल कांग्रेस में। तो इनका सफाया हो, इनको उम्मीदवार नहीं मिलेगा। 2024 के चुनाव में इनको बंगाल से लोकसभा का चुनाव लड़ने वाला उम्मीदवार नहीं मिलेगा, तो इनकी संख्या तो 16 वहां से घटेगी। बिहार में आज 17 की संख्या में ही है, एक आध सीट अगर जीत जाए तो हम नहीं कर सकते हैं, बाकी 16 वहां से हारेंगे। मैं कम से कम 15 से 16 वहां से हारेंगे। झारखंड में आज 14 है। विधानसभा के चुनाव में झारखंड का जो हुआ इनका सफाया हो गया, तो 14 में से कितना घटेंगे? इनको भी अंदाज है कि कितना घटेंगे। आजकल दक्षिण भारत काहे के लिए बार बार जा रहे हैं? कि क्योंकि इनको मालूम है कि उत्तर बाहर में, उत्तर भारत में हमको घटना ही है, बढ़ने की कोई गुंजाइश नहीं है। ये उत्तर प्रदेश में घटेंगे। मैंने तो कल 3 राज्य की बात की, उसको हमने आपको स्पष्ट कर दिया। तो बिहार में बंगाल से 16, बिहार से 15, 16, 31, 30 और 6, 7, 8 भी अगर ये घट गए झारखंड में तो 38 वहीं घट गए। इनकी संख्या कितनी है? 303 है। 272 का जादुई आंकड़ा चाहिए तो इकतीस ही ना ज्यादा है, तो, तो 3 राज्य से साफ हो जाएंगे। आज उत्तर प्रदेश में ये सबसे मैक्सिमम ऊंचाइयों पर है, तो उसमें से नीचे ही ना जाएंगे, उसके ऊपर कहां जाएंगे?
तेजस्वी यादव जिस तरह।
तरह से कह रहे हैं कि अगर ईडी को, सीबीआई को चाहिए तो अगर चाहते हैं तो अपना दफ्तर खोल ले हमारे रेसिडेंस पे, क्या आप लोगों को डर है इस बात का कि सीबीआई ईडी का एक्शन होगा आने वाले दिनों में?
देखिए ये ये आप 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 देखिए ना, सीबी सीबीआई ईडी का जो कराना ही कराते रहे, उससे कोई डरने वाला नहीं है। लेकिन जो सीबीआई का और ईडी का जो इस्तेमाल कर रहे हैं, ये दिखाई पड़ रहा है ना। बंगाल का जब चुनाव हो रहा था तो वहाँ इन्होंने सीबीआई को लगाया, उसका परिणाम ये देख चुके हैं बंगाल में। सीबीआई को लगाए तो उसका क्या परिणाम हुआ? उत्तर प्रदेश का जब चुनाव हो रहा था तो जिस इत्र व्यापारी के यहाँ छापा पड़ा उसके बारे में तो बाद में सुने कि तो Bjp का नेता था और गलती से उसके यहाँ छापा पड़ गया। वो बगल वाला जो दूसरा घर था वो समाजवादी पार्टी का इत्र का व्यापारी था, तो इनका जो आदमी था उसी के यहाँ चार सौ करोड़ तीन सौ करोड़ रुपया निकल गया। तो ईडी का जो इस्तेमाल करते हैं, बहुत किया इन्होंने ईडी का इस्तेमाल उत्तर प्रदेश के चुनाव में। क्या हुआ परिणाम? कहाँ थे इसके पहले वाले चुनाव में? कितनी संख्या घटी उत्तर प्रदेश में इनकी, घट गई। तो इसलिए इनको कहीं ईडी का महाराष्ट्र में क्या कर रहे हैं आप, आप बताइए, शरद पवार जैसे सीनियर व्यक्ति के यहाँ इनकम टैक्स का नोटिस भिजवा रहे हैं, ये सब नहीं चलता है। और अटल जी और आडवाणी जी का यही तो मैंने कहा कि जो श्रद्धेय अटल जी का और आडवाणी जी का जो एनडीए था, वहाँ अपने विरोधियों पर इस तरह नहीं होती थी कार्रवाई। इनका सोच दूसरा है, इनका सोच है कि विरोधियों को डराओ, विरोधियों को धमकाओ, विरोधियों को फंसाओ और तब वहाँ अपना पार्टी का स्ट्रेंथ बढ़ाओ। ये इनकी सोच है। तो इससे कौन बिहार वहार में नहीं डरने वाला है।
अच्छा सर, ये जो नया गठबंधन बना है, क्या आप लोग चाहेंगे कि नीतीश कुमार जी राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में अपोजिशन पार्टी को इकट्ठा करे, उसका नेतृत्व करे और 2024 में वो प्रधानमंत्री के चेहरा भी बने?
देखिए, नेतृत्व करेंगे कि नहीं करेंगे ये अलग सवाल है। ये सभी पार्टियों पर निर्भर करता है कि कौन उसका नेतृत्व करेगा। हम लोगों ने, और ना नीतीश कुमार जी प्रधानमंत्री के उम्मीदवार हैं, हम लोगों ने ये कहा है कि नीतीश कुमार जी प्रधानमंत्री के उम्मीदवार नहीं है, लेकिन प्रधानमंत्री बनने के लिए जितने गुण चाहिए, जितनी योग्यता चाहिए, वो नीतीश कुमार जी में उपलब्ध है। तो प्रधानमंत्री का उम्मीदवार होना और योग्य होना, इस देश में और भी कई लोग हो सकते हैं योग्य, कई नेता हो सकते हैं योग्य।